आजकल क्या है, जहाँ भी देखो, वर्ल्ड वाइड देखो, स्टेट वाइज देखो, जिला वाइज देखो, मैक्सिमम जगह सिंथेटिक बिछ गया है और आपको सिंथेटिक ट्रैक पे ही रन करना है। पहले होता था मिट्टी का ट्रैक, लोग अभी भी मिट्टी में करते हैं, बट क्या है, as a F I as a rule है कि आपको ये सिंथेटिक ट्रैक में ही मीट करानी है। हमारा बच्चा मिट्टी में दौड़ता है, मिट्टी में दौड़ता है, मिट्टी हार्ड हो जाती है, पैर में उसको स्वेलिंग आ जाती है, लिगामेंट प्रॉब्लम आ जाता है, बच्चा जो है छोटा बच्चा रहता है, उसकी मसल लिगामेंट इतने स्ट्रेंथ नहीं रहता है, इंजरी आ जाती है।
इसमें मिट्टी में दौड़ने में कितनी तकलीफ आती है? कभी कोई दर्द या इंजरीज होती है?
हाँ होता है, नी के पास होता है, सीन पेन होता है, कभी कभी हो जाता है।
कैसे करते हो फिर उससे?
फिर आइसिंग करते हैं उससे रिलैक्स के लिए, लेकिन कभी कभी फिर से हो जाता है।
भाई रोड में दौड़ेगा, गड्ढे में दौड़ेगा तो गड्ढे में दौड़ेगा तो क्या मेरे को कोई जवाबदारी देगा या जवाबदारी लेगा कि गड्ढे में दौड़ेगा, मान लीजिए पैर क्या हो जाता है, पैर के ट्विस्ट हो जाता है, लिगामेंट में इंजरी आ जाती है तो क्या होगा? ताकि देखो आप चारों तरफ देखेंगे तो बहुत सारे बच्चे इधर उधर कर रहे हैं, कहीं गड्ढे हैं। अभी देखिए जयंती bhilai होटल के बाजू में हम लोग प्रैक्टिस करते थे तो वहाँ पर वो पंडाल लग रहे हैं दुर्गा माँ का, तो चलो ठीक है। अभी हम लोग ये बाजू में कर रहे हैं तो यहाँ अभी कुछ, कुछ गेम हो रहे थे, उनका पंडाल लगा है, तो बताइए हम कहाँ प्रैक्टिस करें? अरे यार bhilai तो सदियों से रहा है, तुम्हारे पास ट्रैक नहीं है, क्या कारण है? तो सिर्फ कारण एक ही नज़र आता है, कोई बोल देता राजनीति। क्या राजनीति? हम राजनीति नहीं कर रहे हैं, हमारा उद्देश्य यही है, आप हमें ट्रैक दीजिए, फिर आप हम आपसे हमसे आप बात करिए कि मेडल क्यों नहीं आ रहा है।
तो bhilai, bhilai स्टील प्लांट, जहाँ की सुविधाएँ जो हैं वो सबसे अव्वल दर्जे की होती है, ऐसा कहा जाता है और ऐसा माना जाता है। और आज से पहले ऐसा था भी। bhilai स्टील प्लांट में एक स्टेडियम हुआ करता था, जयंती स्टेडियम, जो स्टेडियम तो है मगर किसी काम का नहीं, वहाँ सिर्फ आयोजन के ही काम आते हैं। जो खिलाड़ी वहाँ से निकला करते थे, जो एक से बढ़कर एक एथलीट वहाँ से निकला करते थे, जो भारत को गोल्ड दिलाने में, chhattisgarh को गोल्ड दिलाने में, durg जिले को गोल्ड दिलाने में तमाम मेहनत करके यहाँ से निकलते थे। मगर गोल्ड तो आता है, मेडल तो आते हैं, उनको सुविधा मुहैया नहीं कराई जाती। तस्वीर में आप देख पा रहे होंगे ये जयंती स्टेडियम के बाहर का हिस्सा है, जहां आए दिन आयोजन के लिए पंडाल लगे रहते हैं। और जब पंडाल लग जाते हैं और जिस बारिश के समय जयंती स्टेडियम बंद रहता है क्योंकि वहाँ की घासें बढ़ जाती है, उसका मेंटेनेंस करना पड़ता है, उसके बाद फिर से जयंती स्टेडियम को खोला जाता है। तो आयोजन के कारण यहाँ के जो एथलीट्स हैं, यहाँ के जो स्पोर्ट्स पर्सन हैं, उनको प्रैक्टिस करने में तमाम दिक्कतें आती हैं। उन्हीं की परेशानी जानने आज भिलाई TIMES की टीम सुबह सुबह जयंती स्टेडियम पहुंचाएगी। किस प्रकार से कितनी मेहनत मशक्क़त से यहाँ के जो बच्चे हैं वो प्रैक्टिस करते हैं, यहाँ के कोच जो है उन्हें प्रैक्टिस करवाते हैं और उसके बाद मेडल लेके आते हैं, मगर सुविधा के नाम पर कुछ नहीं, ना बीएसपी की ओर से और ना ही सरकार की ओर से। तो ऐसा क्यों होता है? क्यों bhilai इतना, इतने ज़्यादा चैंपियंस देने वाला bhilai आज भी पीछे है? जानते हैं, हमारे साथ कोच सर मौजूद हैं। सर, हम लोग लगातार देखते आए हैं कि Bhilai में जयंती स्टेडियम के आसपास और जयंती स्टेडियम के अंदर तमाम एथलीट्स प्रैक्टिस करते हैं, मगर जो एक रिक्वायरमेंट होती है, जो पूरे chhattisgarh प्रदेश में तमाम जगह सिंथेटिक ग्राउंड है या तमाम सर्व सुविधा युक्त ग्राउंड है, वो Bhilai में क्यों नहीं है? आप लोगों को क्या लगता है?
देखिए ऐसा है, यहाँ पर एथलीट तो आपको जानते हैं, एथलीट में कई सालों से जब से chhattisgarh राज्य बना हमेशा से Bhilai का durg का गढ़ रहा है, चाहे किसी भी गेम में ले लो, पर पर्टिकुलर हम एथलेटिक्स की बात करते हैं तो एथलेटिक्स का मूल मूल कारण है, देखिए हमारी ये स्टील सिटी है, Bhilai नगरी है, और सेल से Bhilai से जो होता है वो अपने हिसाब से करता है, उन्हीं का ग्राउंड है ये आपका जयंती स्टेडियम। लेकिन अभी क्या बारिश की वजह से स्टेडियम बंद है, बंद होने की वजह से प्रैक्टिस में दिक्कत जाती है। दूसरी बात, आजकल क्या है, जहाँ भी देखो, वर्ल्ड वाइड देखो, स्टेट वाइज देखो, जिला वाइज देखो, मैक्सिमम जगह सिंथेटिक बिछ गया है और आपको सिंथेटिक ट्रैक पे ही रन करना है। पहले होता था मिट्टी का ट्रैक, लोग अभी भी मिट्टी में करते हैं, बट क्या है as A F I as a rule है कि आपको ये सिंथेटिक ट्रैक में ही मीट करानी है। हमारा बच्चा मिट्टी में दौड़ता है, मिट्टी में दौड़ता है, मिट्टी हार्ड हो जाती है, पैर में उसको स्वेलिंग आ जाती है, लिगामेंट प्रॉब्लम आ जाता है, बच्चा जो है छोटा बच्चा रहता है, उसकी मसल लिगामेंट इतने स्ट्रेंथ नहीं रहता है, इंजरी आ जाती है। तो सबसे बड़ी बात है आपके माध्यम से सेल, बीएसपी और जो भी हमारे जनप्रतिनिधि हैं Bhilai के, आदरणीय सांसद महोदय जी और हमारे देश, हमारे प्रदेश के जो मुखिया जी हैं विष्णुदेव शाह जी, हम उनके माध्यम से ये कहते हैं कि हमारे Bhilai में एक सिंथेटिक ट्रैक दे दिया जाए, ताकि देखो आप चारों तरफ देखेंगे तो बहुत सारे बच्चे इधर उधर कर रहे हैं, कहीं गड्ढे हैं। अभी देखिए जयंती Bhilai होटल के बाजू में हम लोग प्रैक्टिस करते थे तो वहाँ पर वो पंडाल लग रहे हैं दुर्गा माँ का, तो चलो ठीक है, अभी हम लोग ये बाजू में कर रहे हैं तो यहाँ अभी कुछ, कुछ गेम हो रहे थे, उनका पंडाल लगा है, तो बताइए हम कहाँ प्रैक्टिस करें?
सिंथेटिक ग्राउंड और जो मिट्टी के ग्राउंड है उसमें मूल अगर अंतर देखा जाए तो क्या है?
सर देखिए अंतर तो बहुत है, अंतर सबसे बड़ा अंतर तो यही है कि उसमें फ्रैक्शन मिलता है, वो, वो रहता है किसका रबड़ के रहता है, उसमें आपको स्पंज मिलता है, इंजरी के चांसेस ज़्यादा जीरो के बराबर हो जाते हैं। और मिट्टी का रहता है, मिट्टी हार्ड रहती है, जब हार्ड रहती है तो उसमें फ्रैक्शन ज़्यादा नहीं मिलता है, तो आपको स्वाभाविक लिगामेंट में और आपका नी में
आमतौर पे खिलाड़ियों को देखा जा रहा है लिगामेंट प्रॉब्लम बहुत जल्दी हो रही है इस चक्कर में।
लिगामेंट होता है, नी प्रॉब्लम होता है। अगर आप हार्ड में दौड़ेंगे तो क्या होगा, बार बार आप मारेंगे, जर्क होगा, स्वाभाविक सी बात है।
जर्क होगा, जर्क के चक्कर में
और एथलीट कौन बनता है, आप देखे होंगे एथलेटिक्स में ज़्यादातर मीडियम या जो बीपीएल बच्चे हैं मैक्सिमम आते हैं। क्यों? क्योंकि क्या होता है, हर सबको ये जनरली ये पता होता है कि चलो यार कुछ नहीं दौड़ेंगे, दौड़ने से क्या होता है, कुछ नहीं तो हमको नौकरी तो मिल ही जाएगी पुलिस में, हाँ।
पुलिस में, मिलिट्री में जाने में आसानी होगी।
लेकिन अमीर घर का बच्चा बहुत ही रेयर केस में एथलीट में आता है। हम लोग खुद एक मीडियम परिवार से थे, हमने भी chhattisgarh राज्य बनने के बाद यहीं chhattisgarh में जयंती स्टेडियम में प्रैक्टिस करी है। करने के बाद जो भी परफॉर्मेंस हमने किया, हमारे जैसे और भी कई एथलीट्स हैं, कुछ फॉरेस्ट में हैं, कुछ पुलिस में हैं, कुछ रेलवे में हैं, कुछ बीएसपी में हैं।
नो डाउट बीएसपी ने तो अपने जो उनसे मना किया, पर हमारा आपसे यही आपके माध्यम से कि हमको एक Bhilai में सिंथेटिक ट्रैक दिया जाए, क्योंकि बच्चे जो है ना नहीं आ रहे हैं, हमारे पास सुविधा ना के बराबर है।
इतिहास की बात करें तो सर, अब तक कितने ऐसे यहाँ से मेडलिस्ट होंगे या चैंपियंस होंगे जो Bhilai ने दिए होंगे देश को?
देखिए, एथलेटिक्स में तो सारे चैंपियंस आपको Bhilai से ही हैं। अभी वर्तमान में देखा जाए तो अभी जैसे सिंथेटिक बिलासपुर में बिछ गया है, महासमुंद में बिछ गया है, बस्तर में आ गया है, तो अभी अभी नए नए लड़के वहाँ से निकल रहे हैं। लेकिन सारे चैंपियन तो आपको Bhilai durg से ही हैं एथलेटिक्स में। चाहे आप जूनियर में ले लो, चाहे सीनियर में ले लो, चाहे आप अवार्ड की बात करो, जब से chhattisgarh राज्य बना तब की बात कर रहा हूँ, और कोचेस भी यहीं के थे। तो हमारा मूल जो हमारा मेन मेन फोकस है कि प्लीज़ जो है हमें आदरणीय हमारे जो हमारे राज्य के जो सीएम साहब हैं, हमारी उनसे यही रिक्वेस्ट है, निवेदन है कि प्लीज़ हमें chhattisgarh राज्य में, chhattisgarh में Bhilai में एक सिंथेटिक ट्रैक दे दिया जाए। और क्योंकि देखिए ये सिटी जो है Bhilai स्टील की सिटी है, या Bhilai सी सेल के माध्यम से हमें ट्रैक बीत जाए, ट्रैक मिल जाए, ताकि ये जो गरीब बच्चे आपके सब पीछे खड़े हैं ना, ये इनको दौड़ने के लिए।
किसी भी माध्यम से बस एक सुविधा मिल जाए ताकि बच्चों को आसानी हो। हमारे साथ कुछ एथलीट्स भी हैं। क्या नाम है भाई?
यश पांडे।
कब से प्रैक्टिस कर रहे हो?
मेरे को छः महीना हो गया।
छः महीना हो गया। जब ग्राउंड में प्रैक्टिस करते हो, कहाँ अभी छः महीने से कहाँ प्रैक्टिस हो पा रही है?
छः महीने से पहले जयंती स्टेडियम में दो महीना हुआ था। पानी की वजह से वहाँ बंद हो गया। फिर हम लोग यही यही ग्राउंड में करते थे, वहाँ भी एक महीना करे।
जय के बाहर जो ग्राउंड है वहाँ।
हाँ फिर यहाँ भी एक महीना किए, फिर यहाँ पंडाल लगना स्टार्ट हो गया।
कभी सिंथेटिक ग्राउंड में दौड़े हो, रनिंग किए हो इससे पहले?
नहीं नहीं।
कभी नहीं किए हो? इसमें मिट्टी में दौड़ने में कितनी तकलीफ आती है? कभी कोई दर्द या इंजरीज होती है?
हाँ होता है, नी के पास होता है, सीन पेन होता है कभी कभी हो जाता है।
कैसे करते हो फिर उससे?
फिर आइसिंग करते हैं उससे रिलैक्स के लिए, लेकिन कभी कभी फिर से हो जाता है।
और भी लोग हैं। आप कब से दौड़ रहे हो?
मेरा तो आठ महीना हो गया यहाँ प्रैक्टिस करते, लेकिन क्या कहते जयंती स्टेडियम कभी खुला रहता है कभी बंद रहता है करके क्या कहते कभी प्रैक्टिस होता है कभी इधर उधर करते करके, और वहाँ सिंथेटिक रहता है सब जगह, तो वहाँ तो जाते हैं, फिर यहाँ मिट्टी में करते करके वहाँ जमता भी नहीं है। और
गए हो गए सिंथेटिक में दौड़ने कंपटीशन में किसी चीज़ में?
हाँ बिलासपुर में गया था मैं, वहाँ पर यहाँ जितना अच्छा किया वहाँ थोड़ा कम हो पाया, क्योंकि वहाँ का रबर वाला था और यहाँ मिट्टी का ये एब्जॉर्ब करता है वहाँ फेंकता है तो करके वहाँ नहीं हो पाया मेरा उतना अच्छा।
प्रैक्टिस ना होने के कारण वहाँ तालमेल नहीं बैठा।
हाँ अच्छे से नहीं हो पाया मेरा वहाँ परफॉर्मेंस अच्छे से नहीं दिखा पाया करके इसीलिए।
ठीक है। आप कब से कर रहे हो प्रैक्टिस?
पाँच महीना हो गया।
पाँच महीना हो गया।
हम्म।
आपको भी कोई परेशानी तकलीफ
हाँ ये पैर में इंजरी आते हैं यहाँ बस।
आती रहती है?
हाँ।
ठीक है। कुछ महिला एथलीट्स भी हमारे साथ हैं, उनसे भी बातचीत करेंगे। जी मैडम, आपका नाम?
मैं वैशाली।
कब से प्रैक्टिस कर रही हैं आप?
मुझे दो महीना हो गया।
दो महीना हो गया।
हाँ।
दो महीने में कुछ अनुभव हुआ कि किस तरीके से मिट्टी मुरुम, क्योंकि अधिकतर देखा जाता है कि एथलीट्स को सड़कों पे दौड़ने मना किया जाता है क्योंकि लीगामेंट प्रॉब्लम आती है, क्योंकि वो हार्ड होती है। मिट्टी में दौड़ने में क्या तकलीफ आती है लगभग?
मिट्टी में पैर में इंजरीज ज़्यादा आती हैं लिगामेंट प्रॉब्लम जैसे सर ने बताया। और
आपके कोई साथी दोस्त या है जो सिंथेटिक ग्राउंड में प्रैक्टिस करते हो, कहीं बाहर के हो, कहीं दूसरे जगह के हो, जो आपको बताते हो कि भाई वहाँ कितनी अच्छी सुविधा है?
नहीं नहीं।
ऐसे तो नहीं है। जी। आप भी, आप कब से प्रैक्टिस कर रही हैं?
सर मैं सिक्स मंथ हो गया।
सिक्स मंथ हो गए।
जी।
तो ये जो प्रॉब्लम जितने सब लोग बता रहे हैं कि भाई लीगामेंट प्रॉब्लम होता है, पैर में इंजरीज होती है, ये आमतौर पर देखने को मिलती है लगता है।
जी। हाँ सर मैंने खुद फेस किया है। One month half and one month मैं खुद बैठी थी सर। काफ़ी प्रॉब्लम्स होते हैं क्योंकि ये होता है क्या है जैसे बारिश हुई, बारिश होने के बाद क्या धूप पड़ती है तो वो सूख जाती है ज़मीन, तो फिर क्या है कठोर पड़ जाती है ज़मीन।
सख्त होता है मिट्टी।
उस वजह से क्या है जब अपन रनिंग करते हैं तो काफ़ी उसमें लिगामेंट्स का हो या सीन पेन का हो उस चीज़ का फेस करना पड़ता है।
आप एक डेढ़ महीना लगभग बेड रेस्ट पे थी, प्रैक्टिस तो पूरे, हाँ, मतलब प्रैक्टिस छूट गया होगा।
हाँ, बेड रेस्ट तो नहीं थी। हाँ जी जी बिल्कुल। तो हम लोग का ये मांग है सर कि एटलीस्ट भिलाई में कहीं भी आप सिंथेटिक ग्राउंड नहीं है। सिंथेटिक ग्राउंड का ये सुनने में आया कि कुछ दिन पहले ये हमारे जो जो बता रहे हैं वो गए हुए थे, उससे ये होता है कि आपका परफॉर्मेंस जो हार्ड ग्राउंड के से बेहतर आता है, प्लस उसमें इंजरी के चांसेस बिल्कुल नहीं होते हैं। ऐसा मतलब जो वहाँ गए हैं उन लोग बताते हैं।
हाँ, आप लोग तो नहीं किए तो अनुभव नहीं है।
हाँ, हम लोग तो कभी वहाँ पे गए नहीं हैं, और अगर भर्ती दिलाना होता है तो हम लोग तो माना रायपुर जाते हैं, या सिंथेटिक का कभी हम लोग सामना किए नहीं है। जो गए हैं वो बताते हैं कि वहाँ का बेहतर है। हाँ जी, सुविधा के अनुसार।
सुविधा अच्छी है और उससे चीज़ें बेटर हो जाती है।
हाँ जी।
ठीक है सर, कितने ऐसे स्पोर्ट्स पर्सन हैं या कितने एथलीट्स एथलीट्स हैं जो तमाम अलग अलग कोचेस के पास पूरे भिलाई में प्रैक्टिस करते होंगे और एक सिंथेटिक बन जाने से उन सबका उद्धार हो जाएगा?
देखिए, सारे जितने एथलीट हैं भिलाई में, कोच है तीन चार, कई कोचेस हैं, कुछ स्कूल के कोचेस हैं, मान लीजिए कुछ बीएसपी के कोचेस हैं, कुछ ऐसे करके कम से कम छः सात कोचेस ट्रेनिंग देते हैं, जो अपने माध्यम से कोई इधर देता है, इस ग्राउंड में देता है, हाँ जिसको जहाँ जिसको जहाँ मिलता है।
जिसको जहाँ जगह मिल जाए, जो सुविधा है।
अभी देखिए हमारे पास लॉन्ग जंप पिट नहीं है, तो बच्चे जो यहाँ पर आप देखेंगे जो है ना, यहाँ पर मास्टर एथलीट वाले करते हैं, तो वहाँ पर क्या है, रनिंग के लिए ये जो पुलिस वाले अपने लिए रेत डालें, तो वहाँ पर छोटे छोटे बच्चों को हमको जंप करानी पड़ती है। तो आप बताइए ट्रैक का एक अदर ट्रैक का कितना डिफरेंस पड़ता है। इंसान को साइकोलॉजिकली मजबूत बनना पड़ता है। एक खिलाड़ी को बनने के लिए बहुत सारी चीज़ें उस पर आनी पड़ती है, लानी पड़ती है, तब जाके एक एथलीट तैयार होता है। ऐसा नहीं कि आप मिट्टी में दौड़ लिए, ट्रैक में दौड़ लिए। देखिए पहले की बात अलग थी, पहले क्या होता था, लोग बोलते हमने खेत में दौड़ा है, वो ठीक है, लेकिन अभी जैसे जनरेशन को देखो ना, आप बात कर रहे हैं मेडल की बात करते हैं, तो हमारे chhattisgarh के ऐसे ऐसे बच्चे जो मेडल लाए हैं और बेचारे गांव के बच्चे हैं जो मेडल लाए हैं, अभी भी मेहनत कर रहे हैं। हार्ड में देखिए, आप देखिए मतलब गड्ढा गड्ढे में दौड़ रहे हैं, कोई देखिए तो नाले में दौड़ रहा है।
नहीं तो अब सरकार को क्या मतलब, गड्ढे में दौड़ के जब मेडल आ जा रहा है तो क्यों दे सिंथेटिक, उनका तो ऐसे ही है, चलने दो।
नहीं देखिए भाई, देखिए वो बच्चा जो मेहनत सिंथेटिक ट्रैक में गड्ढे में करेगा तो वो हंड्रेड परसेंट अपना एफर्ट करेगा, वही मेहनत जब सिंथेटिक में करेगा तो हो सकता है पचास परसेंट साठ परसेंट उसको पूरा एफर्ट ना लगाना पड़े।
वही एफर्ट ज़्यादा लगाएगा तो हो सकता है उसको ज़्यादा आउटपुट मिलेगा। भाई रोड में दौड़ेगा, गड्ढे में दौड़ेगा तो गड्ढे में दौड़ेगा तो क्या मेरे को कोई जवाबदारी देगा या जवाबदारी लेगा कि गड्ढे में दौड़ेगा, मान लीजिए पैर क्या हो जाता है, पैर के ट्विस्ट हो जाता है, लिगामेंट में इंजरी आ जाती है तो क्या होगा? एक अच्छा टैलेंटेड एथलीट जो है ना, उसको एक सही ट्रैक दे दीजिए। ट्रैक नहीं है मान लो तो कम से कम बहुत सारी, अभी जैसे हम आपको एक बता दें, लॉन्ग जंप के लिए जंपिंग पिट चाहिए, पिट के साथ साथ में आपको जो है टेक ऑफ बोर्ड चाहिए, हेडल हेडलर के लिए हेडल चाहिए, तो ये ऐसी स्टीपल चेस के लिए स्टीपल चाहिए। तो ये बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे इक्विपमेंट है भाई साहब, जो कि एक सही ट्रैक बिछने के बाद ही उसमें जब सारी सुविधाएं होंगी तभी एक अच्छा एथलीट तैयार होता है। नो डाउट हमने पहले किया है, चलो कर लिया कर लिया, पर भैया आप जब देखिए आज देश कहाँ से कहाँ बढ़ रहा है, हैं?
समय बदल रहा है तो सुविधा भी बदलनी चाहिए।
आप वही सन छिहत्तर वाली बात करेंगे, नहीं हमने तो दौड़ा है खेत में, आप भी खेत में दौड़ो, तो भैया आपने दौड़ा, आपके समय का समय अलग था, आपका समय अलग है। आप देखिए चारों तरफ खिलाड़ी बेचारे कर रहे हैं, ये सब गरीब बच्चे हैं, मालूम है। एथलेटिक्स में कोई अमीर बाप का बेटा नहीं आता है। मैंने खुद जो है ना चौदह साल स्पोर्ट्स करा है, और भाई साहब मैं बता रहा हूँ डंके की चोट में कि मैंने इसी जयंती स्टेडियम से प्रैक्टिस करी है और करने के बाद मैंने इंडिया में मेडल दिया है, इंडिया नंबर वन भी रहा हूँ। इसके बावजूद मेरे जैसे और भी खिलाड़ी हैं जो इंटरनेशनल नेशनल कई मेडलिस्ट हुए। मैं अपनी, मैं पर्टिकुलर अपने लिए फोकस नहीं कर रहा हूँ कि मैं आपके माध्यम से मैं बोल रहा हूँ कि मैं हूँ, मैं just like as a zero, but एक माध्यम तो होना चाहिए। ये जो बच्चे खड़े इनको बताना पड़ता है कि भैया आप भी यहाँ से दौड़ोगे तो आपको भी कुछ मिलेगा। सेल में भी है, नो डाउट <clears throat> बीएसपी ने बहुत कुछ किया है, उनकी, उनका एक ग्राउंड है जो जयंती, यहीं से बच्चे करते हैं। पर ऐसा हो जाता है कभी-कभी, देखिए बारिश के मौसम में देखिए तीन महीना चार महीना बंद रहता है, बारिश में मिट्टी का ट्रैक है तो क्या करते हैं वहाँ गड्ढा हो जाए, इस वजह से बंद कर दिया जाता है। तो हमारा यही आपके माध्यम से बार-बार मेरा कहना यही है कि प्लीज़ हमें एक भिलाई में सिंथेटिक दे दीजिए। क्यों? जहाँ एथलीट नहीं वहाँ सिंथेटिक आपने दिया है, तो मुझे बताइए ऐसा भिलाई से क्या वजह है, कारण क्या है कि भिलाई में सिंथेटिक नहीं बिछ रहा है? आप मेडल की बात करते हैं, भिलाई में सिंथेटिक बिछाइए, देखिए फिर मेडल बोलना नहीं पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर पाँच पाँच छः छः कोचेस हैं और सब अच्छे क्वालिफाइड कोचेस हैं।
तो ये समस्या है।
भिल
वैसे भी कहा जाता है कि किसी चीज़ को निखारने के लिए एक सही दिशा की ज़रूरत है और उसी शब्द को इंग्लिश में कहा जाता है ट्रैक की ज़रूरत है। और इन एथलीट्स को सही में एक ट्रैक की ज़रूरत है, सिंथेटिक ट्रैक और तमाम जो सर्व सुविधा है जिससे ये अपने chhattisgarh राज्य, भारत देश और तमाम जगहों का नाम रोशन कर सकें। सुविधा होगी, प्रैक्टिस होगी और प्रैक्टिस होने से नाम होगा और नाम आपके ही chhattisgarh का होगा। जी जी सर, कुछ बोलना चाह रहे हैं?
आ, भाई साहब एक चीज़ मेरी प्लीज़, आदरणीय हमारे जो सांसद महोदय हैं, मेरी उनसे भी निवेदन है, विधायक महोदय से निवेदन है, और जो हमारे राज्य के मुखिया हैं आदरणीय विष्णुदेव साव जी से, उनसे मैं हम लोगों ये सारे बच्चों की तरफ से मेरी उनसे प्लीज़ बहुत रिक्वेस्ट है कि हमें भिलाई में एक सिंथेटिक ट्रैक दे दिया जाए। क्यों? क्योंकि बच्चे बहुत सफ़र कर रहे हैं, किसी को इंजरीज आ रही, इंजरी बहुत भयंकर आ रही है।
कईयों ने तो इंजरीज के चक्कर में एथलेटिक्स छोड़ा भी होगा।
भाई साहब गेम छोड़ दिया।
गेम छोड़ दिया। अब बताइए, हमारे पास बच्चों के पास शूज़ नहीं है, कैसे कैसे करके उनके माँ बाप जो है ना एफर्ट करते हैं, पर बताइए ट्रैक नहीं, हम दौड़ते हैं ना गड्ढा गुड्डी में तो कभी क्या हो जाता है, कभी तलुआ में दर्द आ जाता है, कभी लिगामेंट में दर्द आ जाता है, नी में दर्द आ जाता है, कभी बैक में दर्द आ जाता है। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है आपके माध्यम से कि आदरणीय हमारे जो विष्णुदेव शाह जी हैं, सांसद महोदय जी हैं, प्लीज़ इसके लिए पहल करें। एक हमें सिंथेटिक दे दें Bhilai में। क्यों? सदियों से Bhilai रहा है, Bhilai durg का नाम एथलेटिक्स में रहा है और गेम में रहा है। मैं पर्टिकुलर एथलीट की बात नहीं हूँ, लेकिन चूंकि मैं एथलीट हूँ इसलिए मैं एथलीट की बात कर रहा हूँ। और ये भी बता दूँ, अगर मेडल गिनाऊंगा भाई साहब तो हर क्षेत्र में बच्चे हैं, चाहे आप पुलिस में ले लो, चाहे आर्मी में ले लो, चाहे नेवी में ले लो, चाहे फॉरेस्ट में ले लो, चाहे रेलवे में ले लो। यहाँ पर आपको इंडिया लेवल का कोच भी है, इंडिया टीम लेवल के कोचेस बहुत अच्छे अच्छे बच्चे हैं हमारे पास। लेकिन डिफरेंस यही है कि हमारे पास सुविधा नहीं है, अभी भी हम लोग सुविधा के लिए भटक रहे हैं। जब हम लोग कहीं खेलने जाते हैं तो लड़के मालूम क्या बोलते हैं वहाँ के कोचेस, अरे यार Bhilai तो सदियों से रहा है, तुम्हारे पास ट्रैक नहीं है, क्या कारण है? तो सिर्फ कारण एक ही नज़र आता है, कोई बोल देता राजनीति। क्या राजनीति? हम राजनीति नहीं कर रहे हैं, हमारा उद्देश्य यही है आप हमें ट्रैक दीजिए, फिर आप हम आपसे हमसे आप बात करिए कि मेडल क्यों नहीं आ रहा है।
तो एक ट्रैक की डिमांड है, कम से कम एक ट्रैक अगर पूरे Bhilai में दे दिया जाए तो जितने भी एथलीट्स पूरे Bhilai के कोने-कोने में अलग-अलग जगह प्रैक्टिस करते हैं वो सब एकत्रित होकर एक ही ग्राउंड पे एक ही ट्रैक पे प्रैक्टिस करना शुरू कर देंगे, और जिससे नो डाउट कि क्वालिटी जो है वो एथलीट्स की बढ़ेगी, और क्वालिटी बढ़ेगी तो धीरे-धीरे करके क्वांटिटी भी बढ़ेगी, क्योंकि जब सुविधाएं देखेंगे तो पेरेंट्स अपने बच्चों को खुद भेजेंगे कि भाई आप जाओ, रनिंग करो, एथलीट बनो, स्पोर्ट्स में जाओ। मगर सुविधा ना होने के कारण, इंजरीज़ के कारण जो पेरेंट्स हैं वो अपने बच्चों को घर में रोक लेते हैं कि भैया हमें मेडल नहीं चाहिए, हमारा बच्चा स्वस्थ हो, वो बड़ी बात है। तो ये कब तक चलेगा, कब तक ये सरकार जो है वो एथलीट्स के बारे में, स्पोर्ट्स पर्सन के बारे में सोचेगी या नहीं सोचेगी? क्योंकि बीएसपी ने तो भाई एक जयंती स्टेडियम बना के अपनी जिम्मेदारी ख़त्म कर दी। उसके बाद उसमें क्योंकि बीएसपी के लगातार देखा जा रहा है कि सारा फोकस जो है वो प्रोडक्शन पे है, अपनी सीएसआर एक्टिविटीज़ को पूरी तरीके से बीएसपी ने ज़ीरो कर रखा है। चाहे वो स्कूल की बात हो, चाहे वो अस्पताल की बात हो, चाहे ग्राउंड्स की बात हो, चाहे सड़कों की बात हो, तमाम चीज़ें जो है वो शून्य की कगार पर है। अब सरकार क्या इस पे फैसला लेती है, क्या सोचती है, ये देखने वाली बात रहेगी। बन रही है हमारे साथ, धन्यवाद।